रायसेन बरेली से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। स्कूली छात्र की मौत। बरेली निजी स्कूल संचालकों की लापरवाही के चलते रोज नए हादसे हो रहे हैं। इसके बावजूद प्रशासन सबक लेने को तैयार नहीं है। आज भी एक निजी स्कूल डेफिनेटेल की बस उस स्कूल के सेकंड क्लास के छात्र अनमोल ठाकुर को रौंद दिया, जिससे अस्पताल ले जाते हुए उसकी मौत हो गई। परिजनों ने और कॉलोनी वासियों ने किया हंगामा। बस में तोड़फोड़ करने की कोशिश की गई, लेकिन समय रहते ही एसडीओपी राजीव जंगले के पहुँचने से हालत पर काबू पा लिया गया। बरेली में नगर के डेफोनेडेल्ट पब्लिक स्कूल के छात्र अनमोल ठाकुर को बस नाहर कॉलोनी स्थित घर पर छोड़ने आई थी। छात्र अनमोल उतरकर अपने घर को बस के सामने से निकल रहा था, तभी बस ड्राइवर ने बस आगे बढ़ा दी और अनमोल अगले टायरों की चपेट में आ गया। अस्पताल ले जाते समय मौत हो गई। अनमोल के माता पिता का रो रो कर बुरा हाल है। स्कूल संचालक की लापरवाही हुई उजागर। दरअसल स्कूल बस में एक क्लीनर साथ रहता है, जिससे छोटे बच्चों को बस से उतारकर उन्हें रास्ता पार करा सकें, लेकिन इस स्कूल की बस में यह सुविधा नहीं थी। हालाँकि बरेली पुलिस ने बस ड्राइवर पर मामला दर्ज कर लिया है, लेकिन एक घर का चिराग लापरवाही की भेंट चढ़ गया है। रायसेन बरेली से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट।